ले लो मुरली गुणों का गहना है। कुंभकर्णों को मुरली ने जगाया, रावण माया है क्या समझाया।
ओम शांति। आज प्यारे बाप दादा के साकार मधुर महावाक्य हैं 10 सितंबर 2024। आज की मुरली के सार में योगेश्वर बाबा ने याद पर अटेंशन दिलाते हुए कहा कि इस मन मना भव के महामंत्र में सारी खूबियां समाई हुई हैं। पहले बाबा ने कहा कि जितना याद में रहेंगे उतना खुशी का पारा चढ़ा रहेगा। दूसरा बाबा ने कहा जितना याद में रहेंगे उतना तुम सेफ रहेंगे। तीसरा बाबा ने कहा कि जितना याद में रहेंगे उतने मैनर्स ठीक होते जाएंगे, करेक्टर सुधरते जाएंगे। और चौथा कहा कि बाप समान विदेही भी याद की यात्रा से ही बनेंगे। और पांचवा कहा याद के बल से ही आत्मा में पवित्रता की धारणा होती है। और छठा कहा कि याद से ही ज्ञान तलवार में जौहर भरता है, तब ज्ञान का तीर दूसरों को लगता है। फिर सातवीं बात बताई कि जितना जितना याद में रहेंगे उतना मीठे बनते जाएंगे, सतो प्रधान बनते जाएंगे। और कहा ऐसी आत्मा कभी किसी को रंज नाराज नहीं करेंगी। और याद से आठवीं धारणा बताई, कर्म इंद्रियां ऑटोमेटिकली शांत हो जाती हैं, योग बल से ही इन सब बातों की एंड हो जाएंगी, कर्मातीत अवस्था बनती जाएंगी। फिर विशेष समय का ज्ञान देते हुए कहा कि अंत में जब बॉम्ब छोड़ेंगे तो बड़ी-बड़ी इमारतें, बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें ऐसे गिरेंगी जैसे ताश के पत्ते गिरते हैं। बाबा कहते हैं इसका मतलब यह नहीं है कि जो ऊंची बिल्डिंगों में रहने वाले हैं वही मरेंगे, नहीं। बाबा कहते हैं जो जहां होगा, चाहे समुद्र पर हो, पृथ्वी पर हो, आकाश पर हो, पहाड़ों पर हो, चाहे उड़ रहे हो, सब खत्म हो जाएंगे, फिर नई दुनिया आएंगी। फिर नशा दिलाते हुए कहा कि तुम अभी देवता बनते हो। बड़े आदमी देवताओं को कहते हैं, जैसे बड़े आदमी के घर में कितनी सफाई होती है, तुम्हारे लिए अभी यह सारी सफाई होती है क्योंकि तुम बड़े आदमी बनते हो। सुनते हैं प्यारे बाप दादा के इन अनमोल मधुर महावाक्यों को विस्तार से। आज बाबा कहे, मीठे बच्चे, माया को वश करने का मंत्र है मन मना भव। इसी मंत्र में सब खूबियां, सब विशेषताएं समाई हुई हैं। यही मंत्र तुम्हें पवित्र बना देता है। आज बाबा ने मुरली से प्रश्न पूछा, आत्मा की सेफ्टी का नंबर वन साधन कौन सा है और कैसे? उत्तर में बाबा ने कहा, याद की यात्रा ही सेफ्टी का नंबर वन साधन है, क्योंकि इस यात्रा से ही तुम्हारे कैरेक्टर सुधरते हैं। तुम माया पर जीत पा लेते हो। याद से पतित कर्म इंद्रियां शांत हो जाती हैं। याद से ही बल आता है। ज्ञान तलवार में याद का जौहर चाहिए। याद से ही मीठे सतो प्रधान बनेंगे, कोई को भी नाराज नहीं करेंगे। इसलिए याद की यात्रा में कमजोर नहीं बनना है। अपने आप से पूछना है कि हम कहाँ तक याद में रहते हैं। ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चों को रोज रोज सावधानी जरूर देनी होती है। कौन सी? बाबा कहते हैं कौन सी सावधानी दी जाती है? Safety first. बाबा कहे सेफ्टी क्या है? याद की यात्रा से तुम बहुत बहुत सेफ रहते हो। मूल बात ही बच्चों के लिए यह है। बाप ने समझाया है तुम बच्चे जितना याद की यात्रा में तत्पर रहेंगे उतनी खुशी भी रहेंगी और मैनर्स भी ठीक होंगे, क्योंकि पावन भी बनना है, कैरेक्टर भी सुधारना है, अपनी जांच करनी है। मेरा कैरेक्टर किसी को दुख देने जैसा तो नहीं है, मुझे कोई देह अभिमान तो नहीं आ जाता है। यह अच्छी रीति अपनी जांच रखनी है। बाप बैठ बच्चों को पढ़ाते हैं, तुम बच्चे पढ़ते भी हो फिर पढ़ाते भी हो। बेहद का बाप सिर्फ पढ़ाते हैं, बाकी तो सब है देहधारी, इसमें सारी दुनिया आ जाती है। एक बाप ही विदेही है, वह तुम बच्चों को कहते हैं तुमको भी विदेही बनना है। मैं आया हूँ तुमको विदेही बनाने, पवित्र बनकर ही वहाँ वापस घर जाना है। छी छी अपवित्र को साथ नहीं ले जाएंगे, इसलिए पहले पहले मंत्र ही यह देते हैं। माया को वश करने का यह मंत्र है। कौन सा? मन मना भव। पवित्र होने का यह मंत्र है मन मना भव। इस मंत्र में बहुत खूबियां भरी हुई हैं, विशेषताएं भरी हुई हैं। इनसे ही पवित्र बनना है, मनुष्य से देवता बनना है। जरूर हम ही देवता थे, इसलिए बाप कहते हैं अपनी सेफ्टी चाहो, मजबूत महावीर बनना चाहो तो यह पुरुषार्थ करो। कौन सा पुरुषार्थ? याद में रहने का। बाप तो शिक्षा देते रहेंगे, भल ड्रामा भी कहते रहेंगे। ड्रामा अनुसार बिल्कुल ठीक ही चल रहा है, फिर भी आगे के लिए भी समझाते रहेंगे। याद की यात्रा में कमजोर नहीं बनना है। बाहर रहने वाले बांधेली गोपिकाएं जितना याद करती हैं उतना सामने रहने वाले भी याद नहीं करते हैं, क्योंकि उनको बांधेलियों को तड़पन होती है शिव बाबा से मिलने की। जो मिल जाते हैं उन्हों का पेट जैसे कि भर जाता है। जो बहुत याद करते हैं वह ऊंच पद पा सकते हैं। देखा जाता है अच्छे अच्छे बड़े बड़े सेंटर संभालने वाले मुख्य भी याद की यात्रा में कमजोर है। याद का जौहर बहुत अच्छा चाहिए। ज्ञान तलवार में याद का जौहर न होने के कारण किसी को तीर लगता ही नहीं, पूरा मरते ही नहीं, अर्थात बाबा को पूरा पहचानते ही नहीं। बच्चे कोशिश करते हैं ज्ञान का बाण लगाकर बाप का बनाए व मरजीवा बनाए, परंतु मरते नहीं, तो जरूर ज्ञान तलवार में गड़बड़ है। बाबा भल जानते हैं ड्रामा अनुसार बिल्कुल चल रहा है, परंतु आगे के लिए तो समझाते रहेंगे ना। हर एक अपने दिल से पूछो, हम कहाँ तक याद करते हैं। याद से ही बल आएगा, इसलिए कहा जाता है ज्ञान तलवार में जौहर चाहिए, तभी सामने वाली आत्मा को ज्ञान का तीर लगेगा, मरजीवा बनेंगे। ज्ञान तो बहुत सहज रीति समझा सकते हैं, जितना जितना याद में रहेंगे उतना बड़े मीठे बनते जाएंगे। तुम सतो प्रधान थे तो बहुत मीठे थे, अब फिर सतो प्रधान बनना है। तुम्हारा स्वभाव भी बहुत मीठा चाहिए, कभी रंज नाराज नहीं होना चाहिए। ऐसा वातावरण न हो जो कोई रंज नाराज हो, ऐसी कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि यह ईश्वरीय कॉलेज स्थापन करने की सर्विस बहुत ऊंची है। बाबा कहते हैं यह बहुत ऊंची सर्विस है, तो इसमें किसी को भी नाराज नहीं करना है। विश्वविद्यालय तो भारत में बहुत गाए जाते हैं, वास्तव में वह है नहीं। विश्वविद्यालय तो एक ही होता है। बाप आकर सबको मुक्ति, जीवन मुक्ति देते हैं। बाप जानते हैं सारी दुनिया के जो भी मनुष्य मात्र हैं सब खत्म होने हैं। बाप को बुलाया भी इसलिए है कि छी छी दुनिया का खात्मा हो और नई दुनिया की स्थापना करो। बच्चे भी समझते हैं बरोबर बाबा आया हुआ है, अभी माया का पंप दिखावा कितना है, फॉल ऑफ पाम्पिया का खेल दिखाते हैं, बड़े बड़े मकान आदि बना रहे हैं, यह पंप है, दिखावा है। सतयुग में इतने मंजिल के मकान बनते नहीं हैं, यहाँ बनते हैं क्योंकि रहने के लिए जमीन कम है। विनाश जब होता है तब सब बड़े बड़े मकान भी गिर पड़ते हैं। आगे इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स नहीं थी। बॉम्ब्स जब छोड़ेंगे तो ऐसे गिरेंगे जैसे ताश के पत्ते गिरते हैं। इसका मतलब यह नहीं कि वही मरेंगे बाकी दूसरे रह जाएंगे, नहीं, जो जहाँ होगा, चाहे समुद्र पर हो, पृथ्वी पर हो, आकाश में हो, पहाड़ों पर हो, उड़ रहे हो, सब खत्म हो जाएंगे। अंडरलाइन, बाबा कहते हैं जाना तो सबको है, चाहे कोई कहाँ पर भी किसी भी कोने में चला जाए, चाहे कोई बिल्डिंग के सोवे माले पर हो, समुद्र में हो, चाहे पृथ्वी पर हो, आकाश में हो, पहाड़ों पर हो या उड़ रहे हो, सबको जाना तो है ही। यह पुरानी दुनिया है ना, जो भी चौरासी लाख योनियां हैं सब खत्म हो जानी है। वहाँ नई दुनिया में यह कुछ भी होगा नहीं, न इतने मनुष्य होंगे, न मच्छर, न जीव जंतु आदि होंगे। यहाँ तो ढेर के ढेर हैं।
अब तुम बच्चे भी देवता बनते हो तो वहाँ हर चीज़ सतो प्रधान होती है। यहाँ भी बड़े आदमी के घर में जाएंगे तो बड़ी सफाई आदि रहती है। तुम तो सबसे जास्ती बड़े देवता बनते हो, बड़े आदमी भी नहीं कहेंगे। बाबा कहते तुमको बड़े आदमी भी नहीं कहेंगे, तुम तो बहुत बड़े देवता बनते हो, तो तुम्हारे घर में कितनी स्वच्छता होंगी। तुम बहुत ऊंच देवताएं बनते हो, यह कोई नई बात नहीं है। पाँच हजार वर्ष पहले भी तुम यह बने थे नंबरवार। यह इतना किचड़ा आदि वहाँ सतयुग में कुछ भी नहीं होगा। बच्चों को बड़ी खुशी होती है, हम बहुत ऊंच देवता बनते हैं। एक ही बाप हमको पढ़ाने वाला है जो हमको बहुत ऊंच बनाते हैं। पढ़ाई में हमेशा नंबरवार पोजीशन वाले होते हैं, कोई कम पढ़ते हैं, कोई जास्ती पढ़ते हैं। अब बच्चे पुरुषार्थ कर रहे हैं, बड़े-बड़े सेंटर्स खोल रहे हैं, इसलिए कि बड़ों को भी मालूम पड़े। भारत का प्राचीन राजयोग भी गाया हुआ है। खास विलायत वालों को जास्ती उत्सुकता होती है राजयोग सीखने की। भारतवासी भी तमो प्रधान बुद्धि है, वह फिर भी तमो बुद्धि है, इसलिए उन्हों का शौक जास्ती रहता है भारत का प्राचीन राजयोग सीखने का। भारत का प्राचीन राजयोग नामी ग्रामी है, जिससे ही भारत स्वर्ग बना था। बहुत थोड़े आते हैं जो पूरी रीति समझते हैं। स्वर्ग हेवन पास हो गया, क्रॉस हो गया, सो फिर होगा जरूर। हेवन अथवा पैराडाइज है सबसे वंडर ऑफ वर्ल्ड। स्वर्ग का कितना नाम वाला है। स्वर्ग और नर्क, शिवालय और वैशालय। बच्चों को अब नंबरवार याद है कि हमको अब शिवालय में जाना है, वहां जाने के लिए शिव बाबा को याद करना है। वही पंडा गाइड है सबको ले जाने वाला। भक्ति को कहा जाता है रात, ज्ञान को कहा जाता है दिन। यह बेहद की बात है। नई चीज़ और पुरानी चीज़ में बहुत फर्क होता है। अब बच्चों की दिल होती है इतनी ऊंच ते ऊंच पढ़ाई, ऊंच ते ऊंच मकान में हम पढ़ाए तो बड़े बड़े लोग आएंगे। एक एक को बैठ समझाना पड़ता है। वास्तव में पढ़ाई व शिक्षा के लिए एकांत में स्थान होता है। ब्रह्म ज्ञानियों के भी आश्रम शहर में दूर दूर होते हैं और नीचे ही रहते हैं, इतने ऊपर की मंजिल पर नहीं रहते हैं। अभी तो तमो प्रधान होने के कारण शहर में अंदर घुस पड़े हैं, वह ताकत खत्म हो गई है। इस समय सबकी बैटरी खाली है। अब बैटरी को कैसे भरना है, यह बाप के सिवाय कोई भी बैटरी चार्ज कर न सके और उसकी युक्ति भी बाबा ही बताते हैं। बच्चों को बैटरी चार्ज करने से ही ताकत आती है। उसके लिए मुख्य है याद, उसमें ही माया के विघ्न पड़ते हैं। कोई तो सर्जन के आगे सच बतलाते हैं, कोई छिपाते हैं। अंदर में जो खामियां हैं वह तो बाप को बतलानी पड़े।
इस जन्म में जो पाप किए हैं वह अविनाशी सर्जन के आगे वर्णन करना चाहिए, नहीं तो वह दिल अंदर खाता रहेगा। सुनाने के बाद फिर खाएगा नहीं, अंदर रख लेना यह भी नुकसानकारक है। जो सच्चे सच्चे बच्चे बनते हैं वह सब बाप को बतला देते हैं, इस जन्म में यह यह पाप किए हैं। दिन प्रतिदिन बाप जोर देते रहते हैं, यह तुम्हारा अंतिम जन्म है। तमो प्रधान से पाप तो जरूर होते होंगे ना। बाबा कहते हैं मैं बहुत जन्मों के अंत में जो नंबर वन पतित बना है उनमें ही प्रवेश करता हूँ, क्योंकि उनको ही फिर नंबर वन में जाना है। बहुत मेहनत करनी पड़ती है। इस जन्म में पाप हुए हैं ना, कईयों को पता ही नहीं पड़ता है कि हम यह क्या कर रहे हैं। सच नहीं बतलाते हैं, कोई कोई सच बतला देते हैं। बाप ने समझाया है, बच्चे तुम्हारी कर्म इंद्रियां शांत तब होती हैं जब कर्मातीत अवस्था बनती है। जैसे मनुष्य बूढ़े होते हैं तो कर्म इंद्रियां ऑटोमेटिकली शांत हो जाती हैं। इसमें तो छोटेपन में ही सब शांत हो जाने चाहिए। बाबा कहे योग बल में अच्छी तरह रहे तो इन सब बातों की एंड हो जाए, अर्थात सब बातें खत्म हो जाए। वहाँ सतयुग में कोई ऐसी गंदी बीमारी, कीचड़ पट्टी आदि कुछ नहीं होता है। मनुष्य बड़े साफ शुद्ध रहते हैं। वहाँ है ही राम राज्य, यहाँ है रावण राज्य, तो अनेक प्रकार की गंदगी की बीमारियाँ आदि हैं। सतयुग में यह कुछ होता ही नहीं। बात मत पूछो, नाम ही कितना फर्स्ट क्लास है, स्वर्ग नई दुनिया, बड़ी सफाई रहती है। बाप समझाते हैं इस पुरुषोत्तम संगम युग पर ही तुम यह सब बातें सुनते हो, कल नहीं सुनते थे, अर्थात पहले नहीं सुनते थे। कल मृत्यु लोक के मालिक थे, आज अमर लोक के मालिक बनते हो। निश्चय हो जाता है कल हम मृत्यु लोक में थे, अभी संगम युग पर आने से अमर लोक में जाने के लिए तुम पुरुषार्थ कर रहे हो। पढ़ाने वाला भी अब मिला है, जो अच्छी रीति पढ़ते हैं तो पैसे आदि भी अच्छा कमाते हैं। बलिहारी पढ़ाई की कहेंगे, यह भी ऐसे हैं। इस पढ़ाई से तुम बहुत ऊंच पद पाते हो, अभी तुम रोशनी में हो, यह भी सिवाय तुम बच्चों के और कोई को मालूम नहीं है। तुम भी फिर घड़ी घड़ी भूल जाते हो, पुरानी दुनिया में चले जाते हो। भूलना माना पुरानी दुनिया में चले जाना। बाबा कहते हैं बाबा के बच्चे तो हैं, लेकिन सिमरन भूल जाना, बाबा की याद भूल जाना, तो जैसे कि वापस पुरानी दुनिया में चले जाते हैं। बाबा कहे अभी तुम संगम युगी ब्राह्मणों को मालूम है कि हम कलयुग में नहीं हैं, यह सदैव याद रखना है। हम नए विश्व के मालिक बन रहे हैं।
बाप हमको पढ़ाते ही है नई दुनिया में ले जाने के लिए। यह है शुद्ध अहंकार, वह है अशुद्ध अहंकार। तुम बच्चों को तो कभी अशुद्ध ख्यालात भी नहीं आने चाहिए। पुरुषार्थ करते करते आखिर पिछाड़ी में रिजल्ट निकलेंगी। बाप समझाते हैं इस समय तक सब पुरुषार्थी हैं। इम्तहान जब होता है तो नंबरवार पास हो फिर ट्रांसफर हो जाते हैं। तुम्हारी है बेहद की पढ़ाई, जिसको सिर्फ तुम ही जानते हो। तुम कितना समझाते हो, नए नए आते रहते हैं बेहद के बाप से वर्षा पाने के लिए। भल दूर रहते हैं फिर भी सुनते सुनते निश्चय बुद्धि हो जाते हैं। ऐसे बाबा के सन्मुख भी जाना चाहिए। बाबा कहते हैं बाबा के बच्चे बने हैं तो सन्मुख भी मिलन मनाना चाहिए। जिस बाप ने बच्चों को पढ़ाया है ऐसे बाप से सन्मुख तो जरूर मिलना चाहिए। समझ कर ही यहाँ आते हैं, कोई नहीं समझे हुए हैं तो भी यहाँ आने से समझ जाते हैं। बाप कहते हैं दिल में कोई भी बात हो, समझ में नहीं आती हो तो भल पूछो। बाप तो चुंबक है ना, जिसकी तकदीर में है वह अच्छी रीति पढ़ सकते हैं, तकदीर में नहीं है तो फिर खलास, सुना अनसुना कर देते हैं। यहाँ कौन बैठ पढ़ाते हैं? बाबा स्मृति दिला रहे हैं कि यहाँ कौन बैठ पढ़ाते हैं? भगवान। उनका नाम है शिव। शिव बाबा ही हमको स्वर्ग की बादशाही देते हैं। फिर कौन सी पढ़ाई अच्छी? बाबा कहते हैं लौकिक और अलौकिक दोनों पढ़ाई में से कौन सी पढ़ाई अच्छी? तुम कहेंगे हमको शिव बाबा पढ़ाते हैं, जिससे 21 जन्मों की बादशाही मिलती है। ऐसे ऐसे समझाते समझाते ले जाते हैं। कोई तो पूरा न समझने के कारण इतनी सर्विस नहीं कर सकते हैं। बंधन की जंजीरों में जकड़े रहते हैं। शुरू में तो तुम कैसे अपने को जंजीरों से छुड़ाकर आए, जैसे कोई मस्ताने होते हैं। यह भी ड्रामा में पार्ट था जो कशिश हुई, क्योंकि उस समय आत्माओं को कशिश होती थी। बाबा कहे ड्रामा में भट्टी बननी थी। जीते जी मरे, फिर माया की तरफ कोई कोई चले गए। युद्ध तो होती है ना, माया देखती है इसने बड़ी हिम्मत दिखाई है, अब हम भी ठोक कर देखें कि पक्के है व नहीं। बच्चों की कितनी संभाल होती थी, सब कुछ सिखलाते थे। तुम बच्चे एल्बम आदि देखते हो, लेकिन सिर्फ चित्र देखने से भी समझ न सके। कोई बैठ समझाए कि क्या क्या होता था, कैसे भट्टी में पड़े थे, फिर कोई कैसे निकले, कोई कैसे। जैसे रुपये छपते हैं तो कोई कोई खराब भी हो पड़ते हैं। यह भी ईश्वरीय मिशन है।
बाबा एग्जाम्पल देकर समझा रहे हैं कि जैसे रुपये पैसे छपते हैं उसमें भी खराब हो पड़ते हैं। कई बार फिर बाबा एग्जाम्पल देते हैं ईंटों का, ईंटें जब पकती हैं तो उसमें कोई अच्छी पक कर निकल जाती हैं और कोई फिर नहीं भी पकती हैं, कोई ज़्यादा पक जाती हैं। ऐसे बाबा कहते हैं यहाँ भी वैरायटी बच्चे हैं। यह भी ईश्वरीय मिशन है। ईश्वर बैठ धर्म की स्थापना करते हैं। यह बात किसी को भी पता नहीं है। बाप को बुलाते भी हैं परंतु जैसे तवाई समझते ही नहीं, कहते हैं यह कैसे हो सकता है। माया रावण एकदम ऐसा बना देती है। शिव बाबा की पूजा भी करते हैं, फिर कह देते सर्वव्यापी। शिव बाबा कहते हो फिर सर्वव्यापी कैसे होगा? पूजा करते हैं, लिंग को शिव कहते हैं, ऐसे थोड़े ही कहते हैं कि इसमें शिव बैठा है। अब पत्थर ठिक्कर में भगवान को कहना तो क्या सब भगवान ही भगवान हैं? भगवान अनलिमिटेड तो नहीं होगा ना। तो बाप बच्चों को समझाते हैं, कल्प पहले भी ऐसे समझाया था। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। सारी मुरली से धारणा के लिए सार है। पहला, ऐसा मीठा वातावरण बनाना है जिससे कोई भी नाराज न हो। बाप समान विदेही बनने का पुरुषार्थ करना है। याद के बल से अपना स्वभाव मीठा और कर्म इंद्रियां शांत रखनी है। दूसरा, सदा इसी नशे में रहना है कि अभी हम संगम युगी है, कलयुगी नहीं। बाप हमें नए विश्व का मालिक बनाने के लिए पढ़ा रहे हैं। अशुद्ध ख्यालात समाप्त कर देने हैं। आज बाबा ने वरदान दिया, अकाल तखत और दिल तख्त पर बैठ सदा श्रेष्ठ कर्म करने वाले कर्म योगी भव। अकाल तखत और दिल तख्त पर बैठ सदा श्रेष्ठ कर्म करने वाले कर्म योगी भव। स्पष्टीकरण है, इस समय आप सभी बच्चों को दो तखत मिलते हैं, एक अकाल तखत, दूसरा दिल तखत। लेकिन तखत पर वही बैठता है जिसका राज्य होता है। जब अकाल तख्त नशीन है तो स्वराज्य अधिकारी है, और जब बाप के दिल तख्त नशीन है तो बाप के वर्षे के अधिकारी हैं, जिसमें राज्य भाग्य सब आ जाता है। कर्म योगी अर्थात दोनों तख्त नशीन, ऐसी तख्त नशीन आत्मा का हर कर्म श्रेष्ठ होता है, क्योंकि सब कर्म इंद्रियां लॉ और ऑर्डर पर रहती हैं। आज बाबा ने कर्म योगी बनकर दोनों तख्त नशीन बनने के लिए कहा कि जो कर्म योगी होगा वह अकाल तख्त नशीन भी होगा और दिल तख्त नशीन भी बनेगा। और ऐसी तख्त नशीन आत्मा के हर कर्म श्रेष्ठ होते हैं और उनकी कर्म इंद्रियां लॉ और ऑर्डर के अनुसार चलती हैं।
आज का स्लोगन है, जो सदा स्वमान की सीट पर सेट रहते हैं वही गुणवान और महान हैं। जो सदा स्वमान की सीट पर रहते हैं वही गुणवान और महान हैं। आज 10 सितंबर का अव्यक्त इशारा है। इशारे का लक्ष्य है इच्छा मात्रम अविद्या बनो और बनाओ। आज बाबा कहे हम सभी ईश्वरीय बच्चे दाता के बच्चे हैं। सर्व प्राप्ति जन्मसिद्ध अधिकार है, इस शान में रहो। मास्टर विधाता, मास्टर वरदाता, मास्टर सागर बन, ऐसी शक्तिशाली स्थिति का अनुभव करो। सदा अल्पकाल की इच्छा मात्रम अविद्या की शक्तिशाली स्थिति में रहने के अभ्यासी बनो। आज बाबा ने विशेष स्वमान दिया और उसका अभ्यास करने के लिए कहा कि हम कौन हैं, दाता के बच्चे हैं। सर्व प्राप्तियां हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। हम मास्टर भाग्य विधाता हैं, मास्टर वरदाता हैं, मास्टर ज्ञान सागर हैं। इसी शान में रहे शक्तिशाली स्थिति का अनुभव करना है। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।